यह श्रृंखला सर्व आत्माओं के पिता परमात्मा शिव के द्वारा उच्चारित महावाक्यों के संकलन पर आधारित है।
Omshanti. अमूल्य रत्न में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। हम सभी जानते हैं कि स्वयं परमपिता परमात्मा ही हैं जो इस संपूर्ण सृष्टि के परिवर्तन करता है, सारे संसार की पतित आत्माओं को पावन बनाने वाले हैं, संसार के अंधकार को दूर करके हमें उजियारे की ओर ले जाने वाले हैं। इसीलिए वो चाहते हैं कि हमारे अंदर की सूक्ष्म से सूक्ष्म कमजोरियां भी सदा के लिए मिट जाएं और इसी के लिए वो हमें देते हैं बहुत ही सुंदर श्रीमत। आज हम ईश्वरीय महावाक्यों को कैसे अपनी कमी कमजोरियों को दूर करने का माध्यम बनाएं, इसके बारे में बहुत गहराई से चर्चा करेंगे और इसके लिए हमेशा की तरह हमारे मध्य हैं प्रजापिता Brahmakumaris ईश्वरीय विश्वविद्यालय के वरिष्ठ राजयोगी शिक्षक आदरणीय राजू भाई साहब। भाई साहब, आपका आज के एपिसोड में बहुत बहुत स्वागत है। भाई साहब, पिछले एपिसोड में हम बात कर रहे थे 23 अक्टूबर 1970 के महावाक्यों के बारे में, जिसका टॉपिक था महारथी बनने का पुरुषार्थ। यदि हम आगे बढ़ते हैं इन ईश्वरीय महावाक्यों की तरफ, तो परमात्मा हमारा ध्यान हमारी कुछ कमी और कमजोरियों की ओर खिंचवाते हैं। परमात्मा कहते हैं कि हर कदम परमात्मा को फॉलो करते रहना है, हर संकल्प को, हर कार्य को अव्यक्त बल से अव्यक्त रूप द्वारा वेरीफाई कराओ। जैसे साकार में साथ होता है तो वेरीफाई कराने के बाद प्रैक्टिकल में आते हैं, वैसे ही परमात्मा को अव्यक्त रूप से सदैव सम्मुख व साथ रखने से हर संकल्प और हर कार्य वेरीफाई कराकर फिर करने से कोई भी व्यर्थ विकर्म नहीं होगा।
जब हम कोई कार्य करने के लिए शुरू करते हैं और कोई घर में बड़े होते हैं तो बड़ों को सुनाना, उनसे वेरीफाई कराना, जिससे उनकी आशीर्वाद मिले, उनकी शुभ भावनाएं मिले।
जी, हाँ जी, बिल्कुल।
तो ये एक घर में भी कोई कार्य करने जाते हैं तो अगर बड़े बैठे हैं, क्योंकि उनके पास अनुभव है और उनको हम बताते हैं, उनसे पूछते हैं, तो हमें वो गाइड भी कर सकते हैं और नहीं तो कम से कम अपनी शुभ भावनाएं दे सकते हैं, बहुत अच्छा है, ठीक हो जाएगा, समय पर हो जाएगा।
जी। जी। बिल्कुल। हाँ जी।
तो उनकी जो सूक्ष्म भावनाएं हैं आशीर्वाद के रूप में काम करती हैं, सफलता मिलती है।
जी। जी।
तो साकार में जब ब्रह्मा बाबा थे तो उस समय हम उनके सामने जाते थे, अभी दादियां हैं उनके सामने जाते हैं, लेकिन परमात्मा हम सबको और अच्छी विधि बताते हैं।
हम्म। हम्म। जी।
मान लो आप कहीं दूर रह रहे हैं, आजकल वैसे तो साधन है, साधनों से फ़ोन के द्वारा मिलते बात कर लेते हैं, लेकिन फिर भी अव्यक्त रूप में अभ्यास होना चाहिए कि परमात्मा जो हम सबके पिता हैं वो इस समय हम सबके साथ हैं।
हाँ जी। जी।
साकार वतन से, इस साकार वतन से सूक्ष्म वतन, अव्यक्त वतन में ब्रह्मा बाबा संपूर्ण बन करके गए और शिव बाबा उस अव्यक्त रूप से हम बच्चों को मिलते हैं, जिसको हम परमात्मा कहते हैं।
जी। जी। जी।
तो हम भी अपनी स्थिति को अव्यक्त बनाएं। कोई भी संकल्प आते हैं तो उस अव्यक्त स्थिति में स्थित होकर के और अव्यक्त रूप में परमात्मा के सामने अपने संकल्प रखें कि ये मुझे करने का संकल्प आ रहा है, ये कार्य मुझे करना है, आपकी श्रीमत चाहिए, आपकी दुआएं चाहिए।
जी।
तो ऐसे शुद्ध संकल्प से जैसे उनके सामने हम अपने मन की बातों को रखते हैं और बड़े अच्छे अनुभव होते हैं, जैसे वो गाइड करते हैं और समय पर मदद करते हैं।
हम्म। हम्म।
अगर राइट नहीं होगा तो ब्रेक भी लगा देते हैं, नहीं बच्चे ऐसे ऐसे।
हम्म।
तो एक हमारा अच्छा संबंध परमात्मा के साथ जुटा हुआ रहे। जैसे आज भी कोई हमारे इस विद्यालय में विद्यार्थी जीवन में है, स्टूडेंट्स हैं, कुमार कुमारियाँ हैं, कॉलेज में जाते हैं, पढ़ाई करते हैं, हमने देखा है अधिकतर बहुत अच्छे मार्क्स से पास होते हैं।
जी। जी। हम्म।
लोग समझते हैं तो Brahmakumaris के ज्ञान में भी चलते हैं, ये भी करते हैं, सेवाओं में मदद करते हैं और फिर भी नंबर आगे आते हैं।
जी।
उनकी एक विधि है, वो जब भी पेपर देने जाते हैं, कोई कार्य करने जाते हैं, तो परमात्मा के कमरे में बैठ करके Meditation में उनकी टचिंग लेते हैं, उनसे अपने अपने मन की बातें बताते हैं और क्या पेपर आएगा, कैसे आएगा, उसी भावना से वो पढ़ते हैं और सचमुच उसमें नंबर आगे आ जाते हैं।
हम्म। हम्म।
तो जैसे हम वेरीफाई करा लें, पूछ लें, बड़ों के आगे बात रख दें, तो परमात्मा सबसे बड़े से बड़ी शक्ति है।
बिल्कुल।
और उसके साथ जब हमारा संबंध है, हमारा पिता है, हमारा गाइड है, हमारा टीचर है, तो उस रीति से हम बहुत स्नेह से, भावना से उनसे वेरीफाई कराएं। और विधि है अभी भले साकार में नहीं है, लेकिन अव्यक्त वतन में अपने बच्चों के सदा साथ हैं।
बिल्कुल। हम्म।
आवश्यकता है इस व्यक्त से परे रहने की।
हम्म।
जो व्यक्त भान से परे रहता है वो उस अव्यक्त टचिंग को कैच कर सकता है।
हम्म।
अगर व्यक्त भान को ही हम नहीं बोल पा रहे हैं तो उसकी टचिंग आते हुए भी हम कैच नहीं कर सकते हैं।
हम्म।
इसलिए ये विधि अपनाएंगे तो वेरीफाई करा के कर्म करेंगे तो सफलता मिलेगी।
बिल्कुल भाई साहब, यदि इस दुनिया से डिटैच होंगे तभी हम उस परमात्मा से अटैच हो सकेंगे और तभी हमारी बुद्धि से जो व्यर्थ और नेगेटिव के थॉट्स हैं वो सदा के लिए ख़त्म हो जाएंगे।
वास्तव में बाह्य मुक्ता को ख़त्म करना है और कोई बात की मेहनत नहीं है।
जी।
लोग समझते हैं तो बहुत बड़ी बात है, मेहनत है, लेकिन जो बाह्य मुक्ता है, माना जो हम बाह्य दुनिया की बातों में उस चिंतन में समा रहते हैं, समय देते हैं, उस चिंतन को ही समेटना है जिसमें हमारा कोई कनेक्शन नहीं है।
जी। हाँ जी। हम्म।
अंतर्मुखी बन करके अंदर ही अंदर अपने आप को देखें, अपने आप से बातें करें और अंतर्मुखी होकर के परमात्मा को नैनों के सामने, दिव्य बुद्धि के सामने इमर्ज करें।
हम्म।
और जैसे उनसे हम वेरीफाई करा रहे हैं, ये मुझे करना है, कैसे करना है, आप गाइड करो।
जी भाई साहब, आगे बढ़ते हैं तो परमात्मा कहते हैं कि कोई द्वारा भी कोई बात सुनते हो तो बात के साज में न जाकर राज को जानो। राज को छोड़ साज को सुनने से नाजुक बनाता है। कभी भी नहीं सोचो कि फलाना ऐसे कहता है तब ऐसे होता है, लेकिन जो करता है सो पाता है, ये सामने रखो।
क्या है कि आजकल कोई अपने अपने विचार, अपना अपना मंथन लोगों को सुनाते हैं और उसके प्रभाव में लोग आ जाते हैं।
जी। हाँ जी।
उसमें राज क्या भरा हुआ उसको नहीं समझ पाते हैं।
हम्म।
तो परमात्मा हम सबको कहते हैं, अगर तुम उनके राज को समझ समझ जाओ, तुम्हारी स्थिति अच्छी बन जाएगी, उसको तुम सहज समझ सकोगे।
जी।
लेकिन अगर साजों में चले गए, माना उसके बोलने का तरीका कैसा है, उसमें कौन सी पॉइंट्स हैं, मुरली का भी बहुत अच्छा मंथन करते हैं।
हम्म।
कई बातें एक पॉइंट की पच्चीस पॉइंट तीस पॉइंट सुना देंगे, लोग उन पर प्रभावित हो जाते हैं।
हम्म।
जैसे साज सुन करके उसकी तरफ आकर्षित हो गए, जो उसका राज है, राज बहुत सार्ट है, बहुत स्वीट है।
हम्म।
आत्मा बिंदी है और बिंदी स्वरूप बनना है, राज यही है।
हम्म। जी।
जितना भी ज्ञान का विस्तार है, कोई कैसे भी सुना रहा है, अपने चिंतन से, अपनी बुद्धि से, अपना मंथन से, हम उस साज के ऊपर प्रभावित हो रहे हैं। और अधिकतर वर्तमान समय देखा जाता है, क्लास कराने वाले, माना जो लेक्चर देने वाले भाई बहनें हैं, उनकी तरफ लोग आकर्षित हो जाते हैं।
हम्म। हम्म।
बहुत अच्छी पॉइंट्स हैं, बहुत अच्छा चिंतन है, बहुत अच्छा क्लास कराते हैं, उसमें राज क्या है उसको भूल जाते हैं।
हम्म।
तो परमात्मा अब हम सबको कहते हैं, बच्चे साजों में नहीं जाओ, उसके राज को समझो। हर एक आत्मा के अंदर हर क्लास का टॉपिक इस ज्ञान के पूरे विस्तार का सार है बिंदु बनना।
हम्म।
उस राज को समझ गए तो बिंदु रूप बन जाओगे और पास हो जाओगे।
बिल्कुल भाई साहब, ये बहुत ही सूक्ष्म बात है, यदि इसको समझें तो हमारी स्थिति बहुत अच्छी बन सकती है, परंतु
क्योंकि कई लोग आजकल व्यक्ति के विचारों से प्रभावित हो जाते हैं और उसका अपना चिंतन है और अपने चिंतन के अनुसार वो सुना रहा है।
जी। हाँ जी।
हम कहते हैं भाई नहीं, बड़े भाई हैं, बहुत अच्छे महारथी, इन्होंने ये बताया है, और उसी के अनुसार हम अपनी मान्यता बना लेते हैं।
हम्म। जी जी। सब आ, इसी से संबंधित परमात्मा कहते हैं कि दूसरे के कमाई का आधार नहीं लेना है, न दूसरे की कमाई में आंख जानी चाहिए, जिस कारण ही ईर्ष्या होती है। इसके लिए सदैव परमात्मा का ये स्लोगन याद रखो कि अपनी घोट तो नशा चढ़े, दूसरे के नशे को निशाना नहीं बनाओ, लेकिन परमात्मा के गुण और कर्तव्य को निशाना बनाओ।
आजकल का सबसे बड़ा विघ्न जो है,
जी।
कोई आत्मा बहुत अच्छा पुरुषार्थ करती है, बहुत अच्छा योग है, बहुत अच्छा चिंतन है, बहुत अच्छा प्रवचन है, कला है, और उसके आधार से हम सोचते हैं भाई इसकी बड़ी महिमा हो रही है, बार बार इसी को पूछा जाता है, इसी को बुलाया जाता है, इसको इतना सम्मान मिलता है।
जी। हम्म।
अंदर अंदर उस आत्मा की विशेषताओं की बजाय उसकी कमियों पर भी ध्यान चला जाता है, वो ईर्ष्या पैदा होती है।
बिल्कुल। हम्म।
अब व्यक्ति की कमाई पर, व्यक्ति के चिंतन पर हम सोच सोच करके अपने आप को निगलेक्ट कर रहे हैं, अपने आप को कमज़ोर समझ रहे हैं।
हम्म।
परमात्मा कहता है बच्चे किसी से ईर्ष्या नहीं करो, उसकी कमाई, उसका नशा अपना है, तुम अपनी घोट तो नशा चढ़े, तुम अपने चिंतन में रहो, अपने अपने अच्छे अच्छे विचार करो, अपने अंदर जो विशेषताएं हैं उनको प्रैक्टिकल में ले आओ, तो तुम विशेष बन जाओगे।
हम्म। जी। बिल्कुल।
बाकी दूसरे के नशे को निशाना बनाओगे तो तुम फेल हो जाओगे।
और इससे क्या होता है भाई साहब, एनर्जी जो है आत्मा की वो दूसरे को गिराने में लग जाती है और अपने को उठाने में नहीं लगती।
हाँ, क्योंकि उसकी कमी कमजोरियों पर भी ध्यान जाता है ना फिर कि देखो इतनी महिमा हो रही है, इसके अंदर तो कुछ है नहीं, ये तो ऐसे करता है, ये ऐसे करता है।
और उससे जी। हम्म। जी।
एक तरफ विशेषताएं हैं और दूसरी तरफ हमारा ध्यान फिर ईर्ष्या के कारण उसको गिराने के लिए, उसको नीचा दिखाने के लिए हमारी भावनाएं उसके प्रति गलत होती है, तो हमारा पुरुषार्थ रुक जाएगा।
हम्म। बिल्कुल। बिल्कुल।
इसलिए उसका जो नशा है, उसकी जो कमाई है, उसको हम क्यों देखें।
हम्म।
हमारे को बाबा ने इतना दिया है, इतना ज्ञान खजाना है, इतना अच्छा चिंतन है, जो है हमारे अंदर, जो क्वालिटीज़ है, उसको हम अपना अपना बनाएं और उसको सेवा में लगाएं।
हम्म।
इसको कहते हैं अपनी घोट तो नशा चढ़े।
हम्म।
हैं, तुलसीदास जी के लिए कहते हैं ना, चंदन घिसो। अगर चंदन घिसते घिसते जैसे कोई वो भांग पीते हैं ना, तो भांग को जो घोटता है ना, तो घोटने वाले को भी नशा चढ़ जाता है।
जी। हम्म। जी।
तो परमात्मा कहता है ज्ञान की भांग जो है, इसका अपना चिंतन करो, अपना घोटो, तो आपको नशा चढ़ेगा, आपका जीवन बन जाएगा।
हम्म। बिल्कुल भाई साहब।
दूसरे से क्यों भेंट कर रहे हो, उसका भाग्य उसके साथ, आपका भाग्य आपके साथ।
हम्म। बिल्कुल भाई साहब, हर सीन को जो भी इस ड्रामा में चल रहा है, यदि हम उसे ईश्वरीय नज़रों से देखें तो हर चीज़ बहुत ज़्यादा हमारे लिए पॉजिटिव ही है और कल्याणकारी है ये ड्रामा। परंतु उसे हम बाह्य मुखता से देखते हैं तो वही चीज़ अकल्याणकारी दिखाई देती है। सब परमात्मा कहते हैं कि सदैव परमात्मा के कर्तव्य की स्मृति रखो कि परमात्मा के साथ मैं भी अधर्म विनाश और सतधर्म की स्थापना के कर्तव्य अर्थ निमित्त बनी हुई हूँ। जो अधर्म के विनाश अर्थ निमित्त हैं, वह स्वयं फिर अधर्म का कार्य व दैवी मर्यादा को तोड़ने का कर्तव्य कैसे कर सकते हैं?
मैं मास्टर मर्यादा पुरुषोत्तम हूँ, तो मर्यादाओं को तोड़ नहीं सकते। ऐसी स्मृति रखने से समान और संपूर्ण स्थिति हो जाएगी।
परमात्मा का जो श्रेष्ठ कार्य है, जिस कारण उनका इस सृष्टि पर अवतरण होता है, वो अधर्म का विनाश, जो पाप है, जो आत्माएं आज गलत कार्य कर रही हैं, उसका नाश करते हैं। आसुरी सृष्टि का, आसुरी जो संस्कार बने हुए हैं, उनका नाश करते हैं। तो अधर्म का नाश और सत्य धर्म की स्थापना के लिए परमात्मा अवतरित होते हैं।
जी।
हम बच्चों को भी कहते हैं जो अधर्म का कार्य है, जब तुम इसके निमित्त बने हो तो तुम कोई कार्य अधर्म का, माना ईश्वरीय मर्यादाएं, जो दैवी मर्यादाएं, उनको तोड़ने का कार्य, वो अधर्म हो गया, वो आप नहीं कर सकते हो।
हम्म, बिल्कुल।
जो ईश्वरीय मर्यादाएं हैं उन पर ही आपको चलना है, दैवी मर्यादाओं पर चलना, उनको तोड़ना नहीं है। अगर वो तोड़ते हो तो जैसे परमात्मा के कार्य में विघ्न डाल रहे हो।
जी।
तो हम सबको ध्यान रखना चाहिए कि हम अधर्म के कार्य के, अधर्म के विनाश के कार्य के निमित्त बने हुए हैं। मुझे कोई अधर्म का कार्य, कोई ईश्वरीय मर्यादा को तोड़ने का कार्य नहीं करना, क्योंकि मैं मर्यादा पुरुषोत्तम आत्मा हूँ। तो जब इतना ऊंचा नशा रहता है कि मैं मर्यादा स्थापित करने वाला, मर्यादा इस सृष्टि पर लाने वाला, दैवी मर्यादाओं का राज्य स्थापन करने वाला, उसके निमित्त भगवान ने बनाया है, तो कोई भी ईश्वरीय मर्यादा, दैवी मर्यादा मेरे से उल्लंघन ना हो।
सब ईश्वरीय मर्यादाओं, इसके बारे में थोड़ा सा आप बताएंगे।
ईश्वरीय मर्यादाएं जो हैं, परमात्मा ने हम सबको संकल्प की, बोल की, कर्म की, दृष्टि की, वृत्ति की, स्मृति, बहुत सारी मर्यादाएं। जैसे एक बाउंड्री होती है ना, हम कहते हैं लक्ष्मण रेखा। लक्ष्मण रेखा क्या है? संकल्प की शक्ति, जो हम सब दृढ़ता के साथ संकल्प करते हैं कि मुझे पास्ट की बातों का चिंतन नहीं करना है।
जी।
ईश्वरीय मर्यादा है, जो बीती सो बीती, उसका चिंतन नहीं करना है। हर आत्मा को उनकी विशेषताओं को देखना है, उनकी कमी कमजोरियों को नहीं देखना है, उनके संस्कारों को नहीं देखना है।
जी।
तो ये मर्यादाएं हमारे लिए हैं, बहुत हर बात के लिए मर्यादाएं हैं। उन ईश्वरीय मर्यादाओं को अगर हम दृढ़ता के साथ पालन करते हैं तो हमें हर कदम में सफलता मिलती है। लेकिन जब हम भूल जाते हैं कि ये मर्यादाएं परमात्मा ने मेरे लिए बनाई हैं और इन पर मुझे पालन करके ऐसी मर्यादा पुरुषोत्तम स्थिति बनानी है, तब हमसे अधर्म का काम होता है।
हम्म। जी।
माना वो मर्यादा लकीर को हम ही क्रॉस कर रहे हैं, जो बनाने वाले हैं, लकीर डालने वाले हैं, अगर वही क्रॉस करेंगे तो दूसरे लोग उसको कैसे फॉलो करेंगे।
यानी वो लकीर हम क्रॉस कर लेते हैं। हम्म। बिल्कुल।
तो हम सबको परमात्मा उस स्वमान में स्थित कराता है कि बच्चे, तुम्हारे द्वारा अभी दैवी मर्यादाओं का राज्य स्थापन हो रहा है, सतयुग आने वाला है, और सतयुग स्थापन करने वाली आत्माएं अगर खुद मर्यादाओं में नहीं चल रही हैं, कोई भी मर्यादा का उल्लंघन कर रही हैं, दृष्टि की मर्यादा है, आत्मिक दृष्टि से देखो, भाई भाई की दृष्टि से देखो, बोल की मर्यादा है, कम बोलो, धीरे बोलो, मीठा बोलो, किसी की बात को काटो नहीं, कटाक्ष नहीं करो, बहुत सारी मर्यादाएं हैं।
जी। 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 जी।
इनकी एक बहुत बड़ी लिस्ट है।
हाँ जी।
अगर इनको कोई ध्यान पर रखता है, स्मृति में रखता है, तो सचमुच इसी समय मर्यादा पुरुषोत्तम बन जाता है।
हम्म।
एक राम मर्यादा पुरुषोत्तम नहीं, लेकिन हम सब उन मर्यादाओं पर चल करके राम समान बन सकते हैं।
बिल्कुल, बहुत सुंदर। वैसे परमात्मा कहते हैं कि सोचो कम, कर्तव्य अधिक करना है। सिर्फ सोचने में समय नहीं गंवाना है। सृष्टि के कयामत के पहले कमजोरियों और कमियों की कयामत करो।
कई हैं बहुत सोचते हैं, अगर मान लो मैं बार बार अपनी कमियों को भी सोचता रहूं तो निराश हो जाऊंगा।
हम्म।
इसलिए परमात्मा कहता है सोचो कम, सोचना नहीं है। जो एक बार संकल्प कर लिया मना कर लिया।
हम्म।
इतनी दृढ़ता हो। दुनिया के अंदर लोग जिद करते हैं, कोई कार्य के लिए, कोई बात के लिए जिद करते हैं। जिद तो एक आसुरी संस्कार हो गया, लेकिन एक संकल्प में दृढ़ता है, मरेंगे मिटेंगे लेकिन हटेंगे नहीं।
जी। हम्म।
तो जो संकल्प करो, बार बार सोचो नहीं उसको, लेकिन करके दिखा दो।
बिल्कुल। वह सब परमात्मा कहते हैं कि अपनी पुरानी बातों को, पुराने संस्कारों को ऐसे परिवर्तन में लाना है जैसे जन्म परिवर्तन होने के बाद पुराने जन्म की बातें भूल जाती हैं। ऐसा पुराने संस्कारों को भस्म किया है वह अस्थियां रख दी हैं। अस्थियों में फिर से भूत प्रवेश हो जाता है, इसलिए अस्थियों को संपूर्ण स्थिति के सागर में समा के जाना है।
वैसे भी एक नियम है, किसी का संस्कार करते हैं, जब शरीर को जलाते हैं, मुर्दे को जलाते हैं, तो जलाने के बाद जब वो उसकी थोड़ी बहुत राख बचती है, कुछ हड्डियां बच जाती हैं, तो उनको इकट्ठा करते हैं दो तीन दिन के बाद, और फिर वो इकट्ठा करके नदी में या सागर में, कोई गंगा जी में बहा के आते हैं, अपने पास नहीं रखते हैं।
जी। हम्म। जी। बाहर जी। हम्म।
कहते हैं अगर घर में कोई ने छिपा के रख लिया तो उसमें कोई भूत प्रवेश हो सकते हैं, मान्यता है।
हम्म। हम्म।
तो परमात्मा भी कहता है कोई भी संस्कार तुमने जब संस्कार कर दिया, जला दिया, तो उस जलाने के बाद उसकी स्मृति आना माना उन अस्थियों को बार बार याद करना, उसमें भूत आ सकता है, कमियां प्रवेश हो सकती हैं।
जी। जी।
इसलिए परमात्मा जो सागर है, उस सागर में उसको बहा दो, जैसे ज्ञान सागर में बहा दिया, फिर उसको बार बार स्मृति में नहीं लाओ, क्योंकि तुम्हारा ये जन्म जो है मर्जीवा जन्म है।
पुराने जन्म की कोई भी बातें किसी को भी याद आए तो परेशान करेगा खुद को भी और अपने संबंधियों को भी।
जी।
मान लो आज बच्चा कोई है, जन्म लेता है, पास्ट की बातों को भूल नहीं पाता, दो तीन साल के बाद जब वो बोलना शुरू करता है तो बोलने के बाद माँ बाप को, अपने लौकिक माँ बाप को माँ बाप नहीं समझता है, वो समझता है मेरा तो घर वो है, मेरे माँ बाप तो वो हैं, मेरा परिवार, पिछला याद आता है उसको, तो परिवार को परेशान करता है और लोग कहते हैं पता नहीं क्या हो गया इसको।
बिल्कुल। हाँ जी। हम्म।
तो परमात्मा भी हम सबको कहते हैं जब तुम पास्ट जीवन से, जो हमारी विकारी जीवन, शूद्रपने के जीवन थे, उससे हम मरे, ब्राह्मण बने, सच्चे मुख वंशावली बने, तो पास्ट की कोई बातें इस जन्म में जो हुई हैं उनको बार बार रिवाइज नहीं करो, नहीं तो जैसे पिछले जन्म की बातों को याद कर रहे हो, उनका संस्कार कर दो और जो संस्कार थे उनको बहा दो, भूल जाओ। ऐसी स्थिति होगी तो आप बिल्कुल निर्विघ्न चल सकेंगे।
तो सब परमात्मा कहते हैं कि तुम हर एक बच्चे को पुरुषार्थ करना है तख्त नशीन बनने का, न कि तख्त नशीन के आगे रहने का। तख्त नशीन तब बनेंगे जब अब समीप बनेंगे। जितना जो समीप होगा उतना समानता में रहेगा। वह सब तख्त नशीन से क्या तात्पर्य है?
ऐसा है कि माता पिता अपने बच्चे को अपना तख्त देते हैं।
जी।
माना जैसे कोई राजा है तो राजघराने में बाकी सब सन्मुख रहते हैं, जो सेवाधारी होते हैं, कर्मचारी होते हैं, मंत्री होते हैं, वजीर होते हैं, वो सामने होंगे, लेकिन उनका जो बच्चा होगा वो उसके तख्त का मालिक होगा।
जी। जी। हम्म।
तो परमात्मा के हम सब बच्चे हैं, तो परमात्मा चाहता है मेरे बच्चे तख्त के मालिक होने चाहिए।
हम्म। जी।
जो परमात्मा राज्य भाग स्थापित कर रहे हैं उसमें आप इतने समीप आ जाओ जो उस तख्त के अधिकारी बन जाओ, तख्त नसीन बन जाओ। बाकी सामने रहने वाले तो बहुत प्रजा होगी, बहुत सेवाधारी होंगे, वो सामने रहने वाले होंगे, लेकिन जो समीप हैं वो तख्त नसीन बन जाए।
हम्म।
बच्चे हैं तो वारिस बने। तो परमात्मा हम सबको वारिस रूप में देखना चाहते हैं।
हम्म। और इसीलिए परमात्मा कहते हैं कि तुम बच्चों के नैनों को कोई देखे तो उनको मुक्ति, जीवन मुक्ति का रास्ता दिखाई दे। ऐसे नैनों में जादू हो तो आपके नैन कितनी सेवा करेंगे। नैन भी सर्विस करेंगे तो मस्तिष्क भी सर्विस करेगा। अपने मस्तिष्क से बाप का परिचय हो, ऐसी सर्विस करनी है। जैसे साकार में बाप को देखा, मस्तक और नैन सर्विस करते थे, मस्तक में ज्योति बिंदु रहता था, नैनों में तेज त्रिमूर्ति के याद का ऐसे समान बनना है। समान बनने से समीप बनेंगे और जब आपकी ऐसी स्थिति होगी तो माया स्वयं स्वतः खत्म हो जाएगी।
ये सारी आंतरिक स्मृतियों की बात है।
जी।
जितना हम इस देहबान से मुक्त रहते हैं, स्मृति में रहता है कि मुक्ति धाम हमारा असली घर है, परम धाम है, और फिर हमें मुक्ति धाम से जीवन मुक्ति धाम में आना है।
जी। जी।
तो आंतरिक स्मृति से ये जो दोनों नयन हैं जैसे खोए हुए हैं, तो सामने वाली आत्मा को भी जैसे अनुभव होगा कि नयनों में मुक्ति और जीवन मुक्ति जैसे मुक्त, इनके दृष्टि से हम मुक्त हो गए, बंधनों से मुक्त हो गए।
जी।
तो परमात्मा हम सबको ऐसा अभ्यास कराते हैं।
हम्म।
ब्रह्मा बाबा जब साकार में थे तो मस्तक के बीच में लाइट चमकती हुई दिखती थी। मैंने दादी जी को देखा, दादी प्रकाश मणि जी को, वो जब योग अभ्यास करती थी या कभी महावाक्य उच्चारण करती थी, परमात्मा के महावाक्य पढ़ करके सुनाती थी, तो हमेशा उनके मस्तक पर एक बहुत दिव्य लाइट चमकती हुई दिखाई देती थी।
जी। हम्म।
एक नेचुरल उनका अभ्यास हो गया था आत्मिक स्थिति में रहने का। तो परमात्मा हम सबको कहते हैं मस्तक से लाइट दिखाई दे आत्माओं को, हमें देखे कोई तो उसको दे दिखाई न दे। और नयनों से मुक्ति जीवन मुक्ति का जैसे वर्षा मिल रहा है, वरदान मिल रहा है, मैं मुक्त हो रही हूँ आत्मा, जीवन में हूँ लेकिन मुक्त हूँ। तो ये दोनों अभ्यास जब हमारी आंतरिक स्थिति वैसी बनती है, जब हम देहभान से डिटैच रहते हैं, उस स्वरूप में रहते हैं, तो ये मस्तक और नयन बहुत सेवा करते हैं।
बिल्कुल, ज्ञान इसी को कहते हैं।
प्रैक्टिकल दिखाई देना।
जी।
अब हम बहुत कुछ बोल रहे हैं, हमारे जीवन में कुछ भी नहीं है, अंदर कुछ नहीं है, और बाहर से ऐसा लगता है बहुत ज्ञानी आत्मा है।
जी।
तो हमारी आंतरिक स्थिति का प्रभाव मस्तक और नयनों से और चेहरे से, खुशनुमा रुहाब वाला चेहरा, वो बहुत सेवा करता है।
जी। बिल्कुल भाई साहब, और परमात्मा चाहते हैं कि हम इन सब बातों को धारण करें, साथ ही परमात्मा चाहते हैं कि हमें रेगुलर बनना है। रेगुलर उनको कहा जाता है जो सुबह से लेकर रात तक जो भी कर्तव्य करता है वह श्रीमत प्रमाण करता है। सब में रेगुलर, संकल्प में, वाणी में, कर्म में, चलन में, सोने में, सब में रेगुलर। रेगुलर चीज़ अच्छी होती है और जितना जो रेगुलर होता है उतना दूसरों की सर्विस भी ठीक कर सकता है।
हर कार्य के लिए परमात्मा की श्रीमत मिली हुई है और श्रीमत प्रमाण जो कदम उठाए जाते हैं उसमें हम रेगुलर हो जाएं।
जी। बिल्कुल।
जैसे अमृत वेले का हमारा योग है, नेचुरल आँख खुलनी चाहिए उस समय Meditation के लिए, पौने चार, चार बजे उठ जाओ। तो जैसे अगर इसमें हम रेगुलर बन जाते हैं, क्लास के समय हम क्लास में हाजिर होते हैं, सेवा के समय सेवा पर हाजिर होते हैं और श्रीमत प्रमाण वो करते हैं, तो हम उसमें रेगुलर हैं।
जी।
लेकिन रेगुलर के साथ एक शब्द और भी आता है, पंक्चुअल।
जी।
मतलब टाइम पर किया जाए। रेगुलर हैं, कर रहे हैं, लेकिन पाँच मिनट लेट आ रहे हैं तो उसको रेगुलर तो नहीं कहेंगे। चलो रेगुलर है, रोज़ आ रहा है।
समय पर आ रहा है, लेकिन समय को अगर पर प्रतिबंधित नहीं है, समय की मर्यादा का उल्लंघन कर रहा है, तो उसको भी रेगुलर कहेंगे, लेकिन पंचुअल नहीं कहेंगे। तो परमात्मा चाहते हैं श्रीमत जो भी मिली हुई है, सोने की, खाने की, चलने की, कर्म करने की, उठने बैठने की, सब प्रकार की श्रीमत है।
हम्म। जी। हम्म।
उस श्रीमत का जो यथार्थ रीति से पालन करता वो रेगुलर है।
बिल्कुल।
और उसमें पंचुअल रहे, उसमें अलबेला न हो, उसमें समय की मर्यादा को ध्यान पर रखे, तो रेगुलर और पंचुअल बनना है।
हम्म, बहुत सुंदर भाई साहब। वैसे आज बहुत सारी बातें हमने समझी और अपने अंदर जो भी कमियां और कमजोरियां हैं उनको यथार्थ रूप से समझकर कैसे चेंज करना है वो भी जाना। सब आज आपने बहुत सारी बातें बताई, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। दर्शकों, आज के एपिसोड में हमने समझा कि यदि हम हर कार्य ईश्वरीय मर्यादा पूर्वक करते हैं, हर कार्य को करने से पहले परमात्मा से वेरीफाई कराते हैं, बातों के साजों में ना जाकर सदा उसके राज को समझते हैं, तो हमारे हर कार्य में सफलता हुई पड़ी है। साथ ही परमात्मा ने हमें समझाया कि हमें अपने हर कर्म द्वारा सेवा करनी है, अपने नैनों द्वारा, अपने मस्तक द्वारा सदा ही कर्म करते ईश्वरीय स्मृति को ध्यान में रखना है। साथ ही हर कार्य रेगुलर भी करना है और पंचुअल भी करना है। परमात्मा के इन महावाक्यों को अपने जीवन में धारण करते आप सभी आगे बढ़ते रहें, ये हमारी आप सभी के प्रति शुभकामना है। अगले एपिसोड में एक और अव्यक्त मुरली के साथ हम आपके समक्ष फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए Omshanti.
मुख्य सार, सौगुणा सजा से बचने के लिए हर संकल्प, हर कार्य को अव्यक्त बल से अव्यक्त रूप द्वारा वेरीफाई कराओ। इससे कोई भी विकर्म नहीं होगा। कोई बात सुनते हो तो बात के साज में न जाकर राज को जानो। स्थिति समान और संपूर्ण हो, इसके लिए स्वयं को परमात्मा के कर्तव्य सतधर्म की स्थापना के अर्थ निमित्त समझने से अधर्म व दैवी मर्यादा तोड़ने के कार्य नहीं होंगे। रेगुलर उनको कहा जाता है जो सुबह से लेकर रात तक हर कार्य श्रीमत के प्रमाण करें। संकल्प, वाणी और कर्म सब में रेगुलर।